हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel. Friends, आज मैं Special Gents sweater के लिए एक बहुत ही सुंदर डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन बनाने में बहुत ही आसान है, इसे न्यू बिगनर्स भी आसानी से बना सकती हैं। इस डिज़ाइन को आप जेंट्स sweater के अतिरिक्त बच्चों के sweater, ladies cardigan, ladies half jacket, girls top, frock, kurti, cap, high neck, baby blanket किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको आठ के मल्टीपल फंदे लेकर सात फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। आठ के मल्टीपल देखिए, आप इसमें आठ फंदे गिन लीजिए, फिर से आठ, फिर से आठ, फिर से आठ, इस तरह से बार बार आठ आठ फंदे गिनते जाइए और लास्ट में आपके सात फंदे होने चाहिए, तो किसी भी प्रोजेक्ट पर आपका डिज़ाइन इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं इकतीस फंदे, आठ दिया चौबीस और उसमें सात फंदे एक्स्ट्रा। अब जैसे बॉर्डर के बाद मैंने यहाँ से डिज़ाइन को बनाया, सेम डिज़ाइन मैं आपको यहाँ से बनाना बता रही हूँ। तो जैसे मैं यहाँ से बताऊँ, आप अपने प्रोजेक्ट के लिए बॉर्डर बनाइए और बॉर्डर के बाद डिज़ाइन को शुरू कीजिए। तो यहाँ पर मैंने फंदे डालने के बाद दो सिलाई उल्टी उल्टी बनाई है, एक सीधी साइड से और एक उल्टी साइड से। अब यहाँ से डिज़ाइन की पहली सिलाई है और सीधी साइड है। पहला फंदा इसका एज स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। अब यहाँ से हमारा डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो स्टिच के बाद धागा पीछे कीजिए और पांच फंदे आप सीधे बनाइए। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। पांच फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। अब देखिए एज स्टिच के बाद हमने पांच सीधे तीन उल्टे, ये जो डिज़ाइन बनाया इसी को बार बार रिपीट करते जाएंगे। तो धागा पीछे करेंगे और पांच फंदे सीधे, देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर धागा अपनी तरफ कर लेंगे और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। फिर हम धागा पीछे करेंगे और डिजाइन को रिपीट करेंगे। तो पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर धागा अपनी तरफ और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागा पीछे। आपके जितने भी फंदे हों यही आठ आठ फंदे का डिजाइन बार बार बनाते जाइए। लास्ट में आपके छः फंदे बचेंगे, इसमें से हम पांच फंदों को सीधा बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, और धागा अपनी तरफ करके एज स्टिच को उल्टा बुन देंगे। तो यहाँ पर डिजाइन की पहली सिलाई कंप्लीट हो गई। दूसरी सिलाई उल्टी साइड पर। इस डिजाइन में उल्टी साइड की सभी सिलाइयाँ बिल्कुल उल्टी उल्टी बुनी जाएंगी। तो धागा अपनी तरफ कीजिए और सिलाई को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर दीजिए। जिस डिजाइन में उल्टी साइड की सभी सिलाइयाँ उल्टी बनती हैं वह डिजाइन बहुत ही जल्दी जल्दी से बनकर आता है और एकदम उभरा हुआ डिजाइन बनता है। तो दूसरी सिलाई को मैं उल्टा बुनकर कंप्लीट कर देती हूँ। तो ये देखिए, दूसरी सिलाई को मैंने उल्टा बुनकर कंप्लीट कर लिया। अब आ जाइए इसकी तीसरी सिलाई और सीधी साइड पर। ये डिज़ाइन हमारा सीधी साइड से शुरू होता है और चौदह सिलाइयों में ये डिज़ाइन ओवर होता है। तो अब हमारी यहाँ पर ये तीसरी सिलाई है और सीधी साइड है। तीसरी सिलाई इसकी ठीक पहली सिलाई के जैसे बनेगी। तो पहला फंदा एज स्टिच है, उसके बाद धागा पीछे करेंगे, पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। अब धागा पीछे, देखिए ये जो हमने आठ फंदे का डिजाइन बनाया इसी को अब आप बार बार रिपीट करते जाइए। पांच सीधे, तीन उल्टे, पांच सीधे, तीन उल्टे और लास्ट में आपके छः फंदे बचेंगे। पांच को सीधा बनाइए और एज स्टिच को उल्टा बुन दीजिए। तो ऐसे करते हुए मैं इसकी तीसरी सिलाई को कंप्लीट कर देती हूँ। तो ये देखिए, तीसरी सिलाई सीधी साइड से कंप्लीट करने के बाद चौथी सिलाई को आपने बिल्कुल उल्टा उल्टा बुन देना है। मैंने इसकी चौथी सिलाई को उल्टा उल्टा बुन लिया है। बहुत ही आसान सी इसकी सिलाइयाँ हैं। तो चार सिलाइयाँ हमारी यहाँ पर कंप्लीट हो गई हैं। अब पांचवी सिलाई इसकी ठीक पहली और तीसरी सिलाई के जैसे बनेगी। जो फंदे सीधे उनको सीधा बनाइए, जो उल्टे हैं उनको उल्टा बनाइए। फिर छठी सिलाई उल्टी साइड से इसकी बिल्कुल पूरी उल्टी उल्टी बनी बुनेगी। तो फिर आ जाएंगे हम सातवीं सिलाई पर। तो सातवीं सिलाई पहली, तीसरी, पांचवी, सातवीं बिल्कुल सेम टू सेम बनेगी। पांच फंदे सीधे, तीन उल्टे, पांच सीधे, तीन उल्टे, पांच सीधे, तीन उल्टे और लास्ट के छः होंगे उसमें से पांच सीधे और एज स्टिच को हम उल्टा बुनेंगे। फिर आठवीं सिलाई उल्टी तरफ से बिल्कुल उल्टी बनाइए। तो मैं आठ सिलाई तक कंप्लीट कर लेती हूँ। नौवीं सिलाई पर हमें थोड़ा सा डिजाइन में चेंज करना है तो मैं आठ सिलाइयों तक बना लेती हूँ। आप भी बिल्कुल सेम टू सेम बनाइए।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर ये आठ सिलाइयाँ कंप्लीट कर ली हैं। जब आपकी आठ सिलाइयाँ कंप्लीट हो जाएंगी तब ये देखिए एक, दो, तीन और ये चार, इस तरह से जो तीन फंदे हमने उल्टे बनाए हैं इसमें आपको इस तरह से चार लाइनें नजर आएंगी, एक, दो, तीन और ये चार। अब हमारी नौवीं सिलाई है और सीधी साइड है। इस नौवीं सिलाई को आप ध्यान से देखिए कि कैसे बनाएंगे। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए। अब हम धागा पीछे करेंगे। ये जो हमारे पांच फंदे सीधे हैं इसमें से हम यहाँ पर चार फंदे सीधे बना देंगे, एक, दो, तीन और ये चार। अब ये वाला जो सीधा फंदा है इसको हम बनाएंगे नहीं, ऐसे स्लिप कर देंगे। अब धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। धागे को पीछे ले जाएंगे। ये वाला जो सीधा फंदा है इसको हम स्लिप कर देंगे। ये जो तीन फंदे उल्टे हैं इसके इस साइड का फंदा भी हमें स्लिप करना है और इस साइड का भी फंदा हमें स्लिप करना है। अब हम तीन फंदे सीधे बनाएंगे। देखिए एक, दो और ये तीन। अब ये वाला जो फंदा है इसको बिना बुने ऐसे उतार देंगे, इसको बुनना नहीं है। धागे को अपनी तरफ करेंगे और तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। फिर हम धागा पीछे करेंगे और यहाँ से इस सीधे फंदे को ऐसे स्लिप कर देंगे, बनाएंगे नहीं। धागा पीछे रहे, तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। अब यहाँ से भी इस सीधे वाले फंदे को हम ऐसे स्लिप कर देंगे। धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक, दो और ये तीन। फिर धागा पीछे करेंगे और ये वाला जो सीधा फंदा है इसको हम स्लिप कर देंगे। तो देखिए पूरी सिलाई में हमने ये जो तीन उल्टे हैं इसके एक इस साइड से स्लिप किया है, इसके एक इस साइड से स्लिप किया है। अब लास्ट में हमारे पांच फंदे हैं, चार को हम सीधा बना देंगे और एज स्टिच को उल्टा बुन लेंगे। तो यहाँ पर नौवीं सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई, जिस पर थोड़ा सा चेंज आया है। दसवीं सिलाई उल्टी साइड पर जो बनाए हुए फंदे हैं उनको हम उल्टा बुनेंगे। जो स्लिप किए थे सीधी साइड पर उन फंदों को हम उल्टी साइड से भी स्लिप करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर स्टार्टिंग में हमने दो, चार, एक, पाँच फंदे उल्टे बना लिए। अब ये फंदा हमने सीधी साइड पर स्लिप किया था तो इसको यहाँ पर भी हम स्लिप कर देंगे और अब तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, और यहाँ से जो आपका धागा जा रहा है ना इस फंदे से इस फंदे तक, यहाँ इसको हल्का सा आप लूज रखिएगा ताकि डिजाइन आपका खिला हुआ बने। दो तीन फंदे उल्टे बनाए। अब इस स्लिप किए हुए को फिर से स्लिप करेंगे और देखिए यहाँ से फिर से जो धागा जा रहा है हल्का सा लूज छोड़िए, एक दो और ये तीन फंदे उल्टे बनाएंगे। एक फंदे को हम स्लिप करेंगे, फिर तीन बनाएंगे, एक दो और ये तीन। फिर से एक फंदे को स्लिप करेंगे, तीन फंदे बनाएंगे, एक दो और ये तीन। फिर से एक फंदे को स्लिप करेंगे और तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, एक दो और ये तीन। फिर से एक फंदे को स्लिप करेंगे और लास्ट में आपके पांच फंदे बचेंगे, इनको आप इस तरह से उल्टा बना दीजिए। तो यहाँ पर हमारे डिजाइन की दस सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। ग्यारहवीं सिलाई है और सीधी साइड है। ग्यारहवीं सिलाई इसकी ठीक नौवीं सिलाई के जैसे बनेगी। तो देखिए पहला फंदा एज स्टिच है, धागा पीछे करेंगे और चार सीधे, एक दो तीन और ये चार। अब ये जो फंदा है इसको हम फिर से स्लिप कर देंगे, धागा अपनी तरफ लाएंगे और इसे लूज रखेंगे। तीन उल्टे, एक दो और ये तीन। फिर हम धागा पीछे करेंगे, स्लिप किया हुआ जो फंदा इसे स्लिप करेंगे और तीन फंदे सीधे, एक दो और ये तीन। बिल्कुल नौवीं सिलाई के जैसे बनेगी। अब ये जो स्लिप किया हुआ है इसको फिर से स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ ले आएंगे और तीन उल्टे, एक दो और ये तीन। धागा पीछे इस फंदे को स्लिप करेंगे और तीन सीधे बनाएंगे, एक दो तीन। और इस फंदे को हम फिर से स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन उल्टे, एक दो और ये तीन। धागा पीछे इस फंदे को स्लिप करेंगे और लास्ट में पांच फंदे हैं, चार फंदों को हम सीधा बनाएंगे और एज स्टिच को उल्टा बुन देंगे। अब आज ये आप इसकी उल्टी साइड पर और बारहवीं सिलाई पर, बारहवीं सिलाई पर भी जो बनाए हुए फंदे हैं इनको हम बनाएंगे और जो स्लिप किया हुआ फंदा है उसको हम स्लिप कर देंगे। तो स्टार्टिंग के ये पांच फंदे हमने उल्टे बनाए, इस फंदे को स्लिप किया, फिर तीन बनाएंगे। देखिए एक दो और ये तीन। फिर इस फंदे को स्लिप करेंगे, फिर तीन बनाएंगे, एक दो तीन। फिर से एक फंदे को ऐसे स्लिप करेंगे, फिर तीन बनाएंगे, एक दो तीन। फिर ये जो स्लिप किया हुआ है इसको फिर से स्लिप करेंगे, एक दो और ये तीन। फिर एक फंदे को स्लिप करेंगे, फिर से तीन फंदे बनाएंगे, एक और ये दो, तीन, फिर से जो स्लिप किया हुआ है इसको स्लिप कर देंगे और लास्ट के पांच फंदे हैं इनको हम उल्टा ही बना देंगे। तो यहाँ पर हमारे डिजाइन की बारह सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई। अब तेरहवीं सिलाई पर देखिए हमारा ऐसे डिजाइन बनेगा जैसे यहाँ पर बना हुआ है। तो तेरहवीं सिलाई को अब आप ध्यान से देखिए कि कैसे बनेगी। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, धागा पीछे करेंगे, चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। अब देखिए ये जो स्लिप किया हुआ फंदा ना, इसको हम सिलाई से ऐसे गिरा देंगे नीचे। ये आपका खुलेगा नहीं क्योंकि दो बार पहले हम इसको स्लिप कर चुके ना, तो ये गिरेगा नहीं। ये उल्टे वाले तीन फंदे इस सिलाई पर हम ऐसे ले लेंगे। अब ये जो स्लिप किया हुआ है इसको भी हम ऐसे गिरा देंगे। अब देखिए ये वाला जो फंदा है ना, इसको हम सिलाई पर पहले डाल देंगे और अब ये जो तीन फंदे उल्टे हैं इनको भी हम इस सिलाई के ऊपर ले आएंगे। अब यहाँ नीचे से जो ये फंदा हमने नीचे गिराया है इसको उठाएंगे और इसके आगे डाल देंगे और इस फंदे को अब हम यहाँ सीधा बुन देंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारे वापस से पांच फंदे हो गए हैं। जो बीच के तीन हैं इनको हम फिर से उल्टा बुनेंगे, एक, दो और ये देखिए तीन। अब देखिए धागा पीछे करेंगे, ये फंदा जो क्रॉस करवाया हुआ है इसे हम यहाँ ऐसे सीधा बनाएंगे। इसके आगे हमारे तीन फंदे हैं, इनको भी बुनेंगे, एक, दो और ये तीन। तो टोटल हमारे यहाँ पर चार फंदे सीधे बनाए गए हैं। अब इन फंदों को हम फिर से क्रॉस करवाएंगे। देखिए जो ये स्लिप किया हुआ इसको ऐसे नीचे गिरा दीजिए और ये तीन उल्टे इस हाथ की सिलाई पर ऐसे ले आइए। इस फंदे को भी आप ऐसे गिरा दीजिए। अब देखिए दोनों नीचे आ गए हैं। अब ये वाला फंदा है इसको सिलाई पर आप ऐसे पहले डाल लीजिए, ये खुलेंगे नहीं आपके, चाहे जैसे मर्जी रहें, इसको डाल लेंगे। और अब इन तीन फंदों को वापस से इसी हाथ की सिलाई पर ले लेंगे। और अब ये वाला जो फंदा है इसको उठाएंगे, इनके आगे ऐसे डाल देंगे और ये जो फंदा सीधा अब आगे आ गया, इस फंदे को अब हम आगे से सिलाई डालकर सीधा बुन देंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारे वापस से पांच फंदे सीधे आ गए। जो बीच में तीन फंदे हैं इनको हम उल्टा बनाएंगे, एक, दो और ये तीन। धागा पीछे, यह वाला जो क्रॉस का फंदा है इसे हम यहाँ सीधा बनाएंगे। अब ये जो तीन है इनको भी सीधा बुनेंगे, एक, दो और ये तीन। तो यहाँ पर चार सीधे हो गए हैं, एक ये वाला बनाया और तीन ये। इन फंदों को फिर से क्रॉस करवाना है, तो ध्यान से देखिए, इस फंदे को सिलाई से ऐसे गिराइए, इन तीन को सिलाई पर आप ऐसे डाल दीजिए, इसे भी गिरा दीजिए। अब ये वाला जो फंदा है इसको यहाँ सिलाई पर पहले डाल दीजिए और ये जो तीन फंदे हैं उल्टे वाले, इनको इस हाथ की सिलाई पर वापस से लेकर आइए। यहाँ से इस फंदे को ऐसे पकड़ेंगे और इनके आगे डाल देंगे और आगे से सिलाई डालकर इस फंदे को हम सीधा बुनेंगे। तो यहाँ पर पांच हमारे फिर से सीधे हो गए। धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन उल्टे बनाएंगे, एक, दो और ये वाला आपका तीन। अब ये जो क्रॉस का फंदा बन गया है इसको हम यहाँ सीधा बनाएंगे। ऐसे ही करते हुए जाना है और लास्ट में जो पांच हैं इसमें से अब चार को सीधा बुनेंगे और एज स्टिच को फिर हम उल्टा बना देंगे। तो ऐसे करते हुए हमारे डिजाइन की ये तेरहवीं सिलाई कंप्लीट हो गई। अब आज ये इसकी चौदहवीं सिलाई और उल्टी साइड पर धागा अपनी तरफ कीजिए और पूरी सिलाई को आप उल्टा उल्टा बनाकर कंप्लीट कर दीजिए। बहुत ही आसान सा डिजाइन है, न्यू बिगनर्स भी इसको आसानी से बना सकती हैं। तो मैं उल्टा बुनकर इसकी फोर्टीन वाली रोज को कंप्लीट कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चौदह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब यही चौदह सिलाइयाँ हमें बार बार रिपीट करते जाना है। तो इस तरह से बहुत ही खूबसूरत सा आपका डिज़ाइन बनता चला जाएगा, बहुत ही प्यारी इसकी लुक आएगी बनने के बाद। और अगर डिज़ाइन को दोबारा से रिपीट करने में आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो वीडियो को बैक कर लीजिए। पहली सिलाई जैसे मैंने यहाँ से बुननी बताई, सेम टू सेम ये आठ सिलाइयाँ बना के नौवीं सिलाई पर फंदे स्लिप करने होते हैं। तो वीडियो को बैक करके और फिर से आप इसके ऊपर बुनना शुरू कर दीजिए तो आपका डिज़ाइन रिपीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हो, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.